नमस्कार और आज हम खड़े हैं ब्रिटिश सेडान के सामने, जिसका नाम है Rolls-Royce Ghost. 2009 में लॉन्च हुई थी और ये 2022 का Second Generation वेरिएंट आप देख रहे हैं। सिर्फ पेट्रोल में आती है, रेंज शुरू होती है एक्स शोरूम एट करोड़ रुपीज़ से और टॉप मॉडल की कीमत है ट्वेल्व करोड़ रुपीज़। और ये top model black badge Ghost आप देख रहे हैं। ये Ghost का हाई परफॉर्मेंस वेरिएंट है। इसके ड्राइव ट्रेन और चैसी री इंजीनियर किए गए हैं फास्ट परफॉर्मेंस के लिए। इसे Rolls-Royce के लग्जरी इंटेलिजेंस यूनिट ने बनाया है। Post Opulent design language है जो minimalism और प्यूरिटी को दर्शाता है। 1906 के Rolls-Royce Silver Ghost से लिया गया है इस कार का नाम। ये फैंटम का छोटा वर्जन है। Black Badge Ghost को Rolls-Royce ने अपने बोल्ड ग्रुप ऑफ क्लाइंट्स के लिए बनाया है। ये अब तक की सबसे technologically advanced Rolls-Royce है। आज तक 3500 Ghost बिक चुकी हैं, जो इसे बनाती है सबसे fastest selling Rolls-Royce car में से एक। इसे हेनरी क्लोक ने design किया है। कंपनी कहती है कि 2030 के बाद Ghost फुली इलेक्ट्रिक हो जाएगी। फ्रंट सेंसर्स और ये high polish illuminated Pantheon grille, Rolls Royce का डार्क लोगो, फ्रंट कैमरा और ये high polished spirit of ecstasy logo और ये है laser headlight, 600 metre range, vision assist और एलईडी डीआरएल के साथ। हेडलाइट पे भी Rolls-Royce लोगो, सिल्वर बोनेट का भी ऑप्शन है, wipers, shark fin antenna, electrically adjustable outside mirrors हैं कैमरा के साथ और ये साइड इंडिकेटर, Rolls-Royce का लोगो और ये hand painted double coach line, इसमें भी कई कलर्स के ऑप्शंस मिलेंगे। 5.5 मीटर लेंथ है, 1.5 मीटर हाइट है, 13 मीटर टर्निंग सर्कल है और 2500 केजी कर्व वेट है। ऑल व्हील स्टेयरिंग है जो 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से नीचे काम करेगा। और ये है कार्बन फाइबर की 44 लेयर से बने 21 इंच का कार्बन एलॉय कंपोजिट व्हील। आगे और पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे। ब्रेक कैलिपर्स और व्हील सेंटर में भी कई कलर्स के ऑप्शंस हैं। फ्लोटिंग हब कैप है। रिम से three D forge aluminium hub aerospace grade titanium fastener से बॉन्डेड है।
ये सिग्नेचर black colour आप देख रहे हैं, red, blue, green, gold, silver, white, purple, brown, violet, orange और ग्रे को मिला के 44,000 कलर्स के ऑप्शंस हैं। ये मोटर इंडस्ट्री का सबसे डार्केस्ट black colour में से एक है और पेंट का वेट है 45 केजी। इसके पेंटिंग प्रोसेस में लगभग पाँच घंटे लगते हैं। Exhaust tail pipe, rear sensors, एकदम नया एग्जॉस्ट सिस्टम है Black Badge Ghost में। और ये एलईडी टेल लाइट, Rolls-Royce का logo, rear camera, high mount stop lamp, all wheel drive system है। गियर शिफ्ट की स्पीड्स भी 50% बढ़ी है। और यहाँ से भरेंगे petrol. Architecture of luxury platform पर बनी है Ghost, जिस पे फैंटम और कलिनन भी बने हैं। ये एक all aluminium space frame architecture है। हाई फ्रीक्वेंसी वाइब्रेशंस को कम करने वाला प्लानर सस्पेंशन है मैजिक कारपेट राइड के लिए। आप अपनी पसंद के हिसाब से कैसे भी Ghost कस्टमाइज करा सकते हैं। कई बीस्पोक ऑप्शंस अवेलेबल हैं। चौड़े एयर स्प्रिंग्स हैं जो हार्ड कॉर्नरिंग में बॉडी रोल को कम करेंगे। नॉन Black Badge Ghost के मुकाबले इसमें आपको ज़्यादा पावर और बोल्ड स्टाइलिंग मिलेगी। आगे पीछे 50-50 वेट डिस्ट्रीब्यूशन है। Rolls-Royce का सैटेलाइट एडेड ट्रांसमिशन सिस्टम है जो जीपीएस डेटा यूज़ करके रोड पे आने वाले कॉर्नर के हिसाब से गियर सेलेक्ट करेगा। डे नाइट वाइल्ड लाइफ और pedestrian warning, alertness assistant, four camera system, all round visibility और हेलीकॉप्टर व्यू के साथ, collision warning, cross traffic warning, left parking lane departure और लेन चेंज वार्निंग जैसे फीचर्स मिलेंगे। ये Ghost का नया टॉप मॉडल है ब्लैक बैज। इसमें आपको 44,000 कलर्स के ऑप्शंस मिलेंगे, मतलब कि आप अपनी पसंद का कोई भी कलर करवा सकते हैं। और कई सारे बीस्पोक कस्टमाइजेशन ऑप्शंस हैं। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ आपको मिलेगी 500 लीटर की boot space, first aid kit, light दी गई है दो, यहाँ पर भी लाइट दी गई है और वन टच से ही क्लोज जाएगा बूट। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं।
18 स्पीकर्स 1300 वॉट का साउंड सिस्टम मिलेगा Ghost में। स्पीकर्स पे ब्लैक और गोल्ड फिनिश का भी ऑप्शन है। नीचे काफ़ी स्पेस, यूएसबी पोर्ट, काफ़ी स्टाइलिश वीनियर, सीट मसाज का बटन, दो मेमोरी सीट के फंक्शंस हैं, पावर विंडो का बटन, वॉल्यूम के control, speaker, spirit of ecstasy logo, double glass है शांत केबिन के लिए। पर्सनलाइज स्कफ प्लेट का भी ऑप्शन है। और ये है अम्ब्रेला, इसमें भी कई कलर्स के ऑप्शंस मिलेंगे। Ghost की स्कफ प्लेट। और ये है orange leather upholstery, black, blue, grey, red, white, green, yellow, pink, purple, brown और बीज कलर के ऑप्शंस हैं। पूरे इंटीरियर में कई कलर कॉम्बिनेशंस अवेलेबल हैं। रियर सीट्स में फिक्स सेंटर कंसोल का भी ऑप्शन है। आगे पीछे सीट्स में मसाज और वेंटिलेशन है। हेडरेस्ट कुशन, सीट के पीछे पॉकेट्स मिलेंगी। रियर एंटरटेनमेंट स्क्रीन्स हैं। स्टारलाइट हेडलाइनर और ग्लास सनरूफ का भी ऑप्शन है। और ये आर्मरेस्ट, ये सीट के कंट्रोल्स, आर्मरेस्ट के अंदर काफ़ी स्पेस, 12 वोल्ट का पोर्ट और ये रियर एंटरटेनमेंट स्क्रीन्स के कंट्रोलर और ये कूल बॉक्स, दो शैंपेन ग्लास होल्डर्स हैं। ये राइट पैसेंजर सीट के कंट्रोल्स, यहाँ दो ग्लास होल्डर और ये सीडी चेंजर, दो ऑक्स के पोर्ट हैं, ये HDMI port, USB port, ये सीट वेंटिलेशन के बटन, एसी के कंट्रोल्स, दो एसी वेंट और ऐसे दिखता है dashboard. Micro environment purification system है केबिन में फ्रेश एयर के लिए। दो एसी वेंट पिलर्स पे, हुक दिया गया है, यहाँ बटन दिया गया है, इससे ऑटोमेटिक डोर क्लोज हो जाएगा। इसको दबा के रखिए। दो ट्वेल्व इंच की रियर थिएटर एच डी स्क्रीन्स हैं। इसको क्लोज करने का यहाँ बटन दिया गया है। पॉकेट, सीट्स के पीछे पिकनिक टेबल्स का भी ऑप्शन है। Media, radio, communication, applications, my vehicle settings, clock है, मीडिया, रेडियो और ये रीडिंग लाइट्स। आइए फ्रंट पैसेंजर साइड डोर खोलकर देखते हैं। पीछे फेमस सुसाइड डोर्स हैं जिसे Rolls-Royce कहती है कोच डोर्स। इनसे कार के अंदर बाहर निकलना इजी रहता है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल फ्रंट सीट्स हैं। वन टच से ही क्लोज हो जाएगा डोर। आइए ड्राइवर साइड डोर खोल कर देखते हैं। यहाँ पर भी डोर पे नीचे काफ़ी स्पेस दी गई है। Spirit of ecstasy logo, speaker, power window के कंट्रोल्स, ओ आर वी एम के कंट्रोल, बूट खोलने का बटन, दो मेमोरी सीट के फंक्शंस हैं, स्कफ प्लेट, सीट एडजस्टमेंट और ये टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन। आगे की सीट में वेंटिलेशन और मसाज फंक्शन है। पर्सनलाइज हेडरेस्ट एम्ब्रॉयडरी का भी ऑप्शन है। ऑल व्हील स्टीयरिंग है, पैडल्स और ये electric parking brake, auto hold का बटन और ये लाइट के कंट्रोल्स, इंटेलिजेंट सेफ्टी बटन और engine start stop button. Armrest के अंदर काफ़ी स्पेस, लाइट दी गई है, यूएसबी पोर्ट है, ट्वेल्व वोल्ट का पोर्ट है, यहाँ थोड़ी स्पेस, ये इंफोटेनमेंट कंट्रोलर और ये कैमरा, कार हाइट एडजस्टमेंट और पार्क असिस्ट के बटन, ये डोर क्लोज करने के बटन, यहाँ दो glass holder, four zone automatic AC है, हीटेड स्टीयरिंग का बटन, सीट वेंटिलेशन के बटन, ये इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स, दो एसी वेंट और ये है इंफोटेनमेंट, सपोर्ट करेगा 360 degree camera, navigation, wifi hotspot, FM और radio, Bluetooth, navigation, vehicle settings, interior lighting, ambient lighting, intelligent safety, speed warning, stability control, seat comfort, system settings. यहाँ से आप स्पिरिट ऑफ एक्सटेसी लोगो को ओपन क्लोज कर सकते हैं। ये लोगो ऊपर आ गया, क्लोज हो गया। Driver profiles, vehicle status, tyre pressure monitor, driving information, onboard computer, average, trip computer, navigation, media, radio, communication, notifications, application, rear camera display और ये शानदार डैशबोर्ड के फिनिश, हेड अप डिस्प्ले जो दिखाएगा स्पीड और ये है इल्यूमिनेटेड क्लॉक। इसमें भी दो और डिज़ाइन के ऑप्शंस हैं। इन्फिनिटी सिंबल है जो बताता है डार्कनेस की infinite possibilities, lockable globe box है, ये passenger side vanity mirror light के साथ, auto dimming rear view mirror, reading lights हैं, ये driver side vanity mirror light के साथ और ये है लेदर स्टीयरिंग व्हील। इसमें भी कई कलर्स के ऑप्शंस हैं। ये एक्टिव क्रूज कंट्रोल, ये फ़ोन, इंफोटेनमेंट और वॉल्यूम के कंट्रोल और ये है ZF का eight H P ninety eight speed automatic transmission. Full technology on करने के लिए लो बटन है। वाइपर के कंट्रोल्स, लाइट के कंट्रोल, इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग एडजस्टमेंट और ये है डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा speed, RPM, fuel level, coolant temperature, power reserve, average और कई इंफॉर्मेशन। ये इंटेलिजेंट सेफ्टी बटन, या बटन से आप फ्रंट डोर्स को ऑटोमेटिक क्लोज कर सकते हैं। आइए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं पेट्रोल इंजन।
तो ये है 6750 cc V12 direct injection twin turbocharge DOHC BMW N74 B68 petrol engine. 591 horse power है 900 Nm टॉर्क है। ज़ीरो से हंड्रेड की स्पीड पकड़ेगी 4.7 सेकंड्स में। 250 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड है और सिक्स का एवरेज मिलेगा 82 लीटर के फ्यूल टैंक से। स्टैंडर्ड Ghost में भी सेम इंजन आएगा बट उसकी होगी 563 horse power 850 Nm torque, zero से हंड्रेड की स्पीड पकड़ेगी 4.8 सेकंड्स में। 250 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड और 8 का एवरेज। यही इंजन Rolls-Royce फैंटम और कलेनन में भी यूज़ होता है। BMW का स्टिकर, एल्यूमिनियम ब्लॉक और हेड मटेरियल है। तो कैसे लगी आपको Rolls-Royce Black Badge Ghost, हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.